हेलो दोस्तों, मैं हूं देव जी और आप देख रहे हैं मेरे साथ Soft Music theory. आज हम बात करने वाले हैं तानसेन जी के जीवन परिचय के बारे में। सबसे पहले संक्षिप्त में जीवन परिचय। बचपन का नाम तन्ना मिश्र, जन्म पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी, जन्म स्थान बेहट ग्वालियर, पिताजी का नाम मकरंद पांडे, पत्नी का नाम हुसैनी। संतान सूरत सेन, शरत सेन, तरंग सेन, विलास खां, सरस्वती। गुरु स्वामी हरिदास। रचनाएं मियाँ की तोड़ी, मियाँ की सारंग, मियाँ के मल्हार, दरबारी कान्हड़ा आदि रागों की रचना है। मृत्यु पंद्रह सौ पचासी ईस्वी। अब विस्तार से जानते हैं महान संगीतकार तानसेन जी के बारे में। तानसेन के बचपन का नाम तन्ना मिश्र था। कुछ लोग इनका नाम रामतनु पांडे भी बताते हैं। इनके पिता का नाम मकरंद पांडे था। मकरंद पांडे को मुकुंद राम मिश्र भी कहा जाता था। इनकी जन्म तिथि के विषय में बहुत सारे मत हैं। कुछ लोग इनका जन्म सन पंद्रह सौ छह ईस्वी में, कुछ लोग पंद्रह सौ सोलह ईस्वी में, कुछ लोग पंद्रह सौ बीस ईस्वी में तथा कुछ लोग पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में बताते हैं। लेकिन अधिकांश विद्वानों द्वारा इनका जन्म पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में ही माना जाता है। इनका जन्म बेहट नामक गांव में हुआ था, जो ग्वालियर के पास में है। मकरंद पांडे काफी दिनों तक संतानहीन थे। फकीर मोहम्मद गौस के आशीर्वाद से तानसेन का जन्म हुआ। अपने माता पिता की एकमात्र संतान होने के कारण इनका पालन पोषण बहुत अच्छे ढंग से हुआ, जिसके कारण अपने बचपन में ये बहुत ही नटखट थे। बचपन से ही इनके अंदर आवाज़ों की नकल करने की क्षमता थी, जिसके वजह से वह लोगों को डराया करते थे। उनकी इसी प्रतिभा से प्रभावित होकर स्वामी हरिदास जी उनको अपने साथ ले गए। इस तरह से तानसेन स्वामी हरिदास के साथ रहने लगे और दस वर्षों तक उनसे संगीत की शिक्षा प्राप्त की। जब इन्हें इनके पिता के बारे में जानकारी मिली कि इनके पिताजी की तबीयत बहुत खराब है, तो यह ग्वालियर चले गए। कुछ दिनों बाद इनके पिता का देहांत हो गया। मरने से पहले उनके पिता ने तानसेन से कहा था कि तुम्हारा जन्म मोहम्मद गौस के आशीर्वाद से हुआ है, इसलिए तुम कभी भी उनकी आज्ञा को टालना मत। कुछ दिनों के बाद स्वामी हरिदास की स्वीकृति से तानसेन फकीर मोहम्मद गौस के पास आकर रहने लगे। वहां पर ग्वालियर की रानी का गायन सुनने के लिए कभी कभी मंदिर चला जाया करते थे। वहां पर उनकी दासी हुसैनी और तानसेन का परिचय हुआ, इसलिए रानी मृगनयनी ने तानसेन और हुसैनी की शादी करा दी। तानसेन के चार पुत्र हुए और एक पुत्री हुई, जिनके नाम इस प्रकार हैं: सूरत सेन, शरत सेन, तरंग सेन, बिलास खां और उनकी पुत्री का नाम था सरस्वती। तानसेन को रीवा नरेश के यहाँ राज्य गायक नियुक्त कर लिया गया। रीवा नरेश और अकबर में घनिष्ठ मित्रता थी। सम्राट अकबर तानसेन की संगीत से बहुत प्रभावित हुए। अतः रीवा नरेश ने अकबर को प्रसन्न करने के लिए तानसेन को उन्हें उपहार के रूप में दे दिया।
अकबर ने तानसेन को अपने नवरत्नों में शामिल कर लिया। धीरे धीरे अकबर तानसेन को बहुत मानने लगा। एक बार अकबर ने तानसेन से राग दीपक सुनाने के लिए कहा। तानसेन इस बात के लिए तैयार नहीं हो रहे थे, लेकिन दबाव में आकर उन्होंने राग दीपक गाना शुरू किया। जैसे ही गायन शुरू हुआ, चारों ओर के वातावरण में गर्मी होने लगी। सभी श्रोतागण गर्मी के मारे वहां से भाग निकले, लेकिन तानसेन का शरीर जलने लगा। राग दीपक की गर्मी को केवल राग मेघ से शांत किया जा सकता था। तानसेन की पुत्री सरस्वती ने राग मेघ गाकर अपने पिता के प्राणों की रक्षा की। अंत में अकबर को अपनी जिद पर बहुत पश्चाताप हुआ। समय बीतने के साथ ही तानसेन का मान सम्मान और अधिक होने लगा। तानसेन के अंदर घमंड की भावना उत्पन्न हो गई। उसने राज्य में घोषणा करवा दी कि अगर कोई भी व्यक्ति इस राज्य में गाना गाएगा तो उसे तानसेन से प्रतियोगिता करनी होगी और हारने वाले को मृत्युदंड दिया जाएगा। कई गायकों की प्रतियोगिता तानसेन से हुई, लेकिन कोई भी उसे हरा नहीं सका। अतः सबको मृत्युदंड भुगतना पड़ा। एक बार तानसेन और बैजू बावरा के बीच में संगीत प्रतियोगिता हुई और इसमें तानसेन हार गए। शर्त के हिसाब से तानसेन को मृत्युदंड मिलना चाहिए था, लेकिन बैजू बावरा ने उन्हें क्षमा कर दिया। तानसेन ने कई रागों की रचना की, जैसे दरबारी कान्हड़ा, मियाँ की सारंग, मियाँ मल्हार, मियाँ की तोड़ी आदि। कुछ लोगों का मानना है कि तानसेन अपने जीवन के अंतिम समय में इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिए। इसके लिए कुछ लोगों का मानना है कि तानसेन मोहम्मद गुलाम गौस की आज्ञा मानकर मुसलमान बन गए। कुछ लोगों का मानना है कि तानसेन ने अकबर की पुत्री से शादी की, इसलिए उन्होंने इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया। कुछ विद्वानों का मानना है कि तानसेन कभी भी मुसलमान नहीं बने। उन्होंने बस फकीर मोहम्मद गुलाम गौस को सम्मान देने के लिए अपने द्वारा रचित नए रागों में मियाँ शब्द जोड़ दिया, जैसे मियाँ मल्हार, मियाँ की सारंग आदि। सन पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में तानसेन की मृत्यु दिल्ली में हुई और ग्वालियर में इनकी समाधि मोहम्मद गुलाम गौस की समाधि के पास में बनाई गई।